जी हाँ, तो आज का ये जो सेशन है ये है इम्यून ड्रॉप के साथ तुलसी। ये दो ऐसे प्रोडक्ट हैं जो बदलते मौसम और साधारण अवस्था में भी बहुत ही कारगर ये प्रोडक्ट है। हम बात करेंगे आज सबसे पहले इम्यून ड्रॉप की। इम्यून ड्रॉप जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि इसका संबंध इम्यूनिटी के साथ होगा, है ना? तो सही बात है, आप सही सोच रहे हैं कि इसका संबंध सीधा इम्यूनिटी के साथ है और ये एक आयुर्वेदिक प्रोप्राइटरी मेडिसिन आप कह सकते हैं कि ये एक प्रोप्राइटरी मेडिसिन है जिसके द्वारा हम अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाने की बात करते हैं, काम करते हैं। अब सवाल यहाँ ये होता है कि इम्यूनिटी को हम पहले भली भांति समझ जाएं। अगर हम इम्यूनिटी को समझ जाते हैं तो जाहिर सी बात है कि हम अपनी इम्यूनिटी से जुड़े हुए जो डिजीज होने वाले हैं, जो बीमारियां होती हैं, उसको भी हम आसानी से समझ जाएंगे और हम ये डिफरेंशिएट कर पाएंगे। हम दूसरे एक दूसरे के साथ अगर हम तुलनात्मक अगर दृष्टि से अगर हम देखेंगे तो हमें ये समझ में आ जाएगा कि ये जो बीमारी है, क्या ये बीमारी है या हमारे इम्यूनिटी के कमजोर होने से हुआ है, यानी कि रोग प्रतिरोधक क्षमता जिसको हम कहते हैं। तो हम लोग शुरू करते हैं आज का ये जो सेशन है इम्यून ड्रॉप का। तो इम्यून ड्रॉप के लिए बढ़ते हैं, जिन्होंने ये मौका दिया इनको हम कैसे भूल सकते हैं। हमारे हृदय सम्राट, हमारे सीएमडी डॉक्टर जयप्रकाश त्यागी, जिन्होंने एक ऐसा प्लेटफॉर्म दिया केआरएस के थ्रू कि हम लोगों की जिंदगी और अपनी खुद की जिंदगी को भी परिवर्तन करने में सक्षम हो रहे हैं और हम लगातार कोशिश कर रहे हैं कि हम सब मिलकर लोगों के जीवन में बाहर लाएं, अपने जीवन में बाहर लाएं, क्योंकि केआरएस हमें देता है और हम दूसरे को देते हैं हेल्थ एंड वेलनेस की जिंदगी, अच्छे स्वास्थ्य के साथ, अच्छे स्वास्थ्य की कामना करते हुए उसको लंबी जिंदगी देने की बात हम करते हैं। केआरएस का न्यूट्राचार्य से के अंतर्गत आने वाले जितने भी उत्पाद हैं, <coughs> सॉरी, तो ये जो उत्पाद है, ये जो प्रोडक्ट है, ये सारे के सारे हेल्थ केयर से रिलेटेड है, हमारे स्वास्थ्य से संबंध रखते हैं। ये सारे के सारे हमें स्वस्थ रखने में मददगार साबित होते हैं, और हो भी क्यों ना, क्योंकि a step towards chemical free life का ये जो एक हमारा नारा है, हमारा मिशन है, हमारा उद्देश्य है कि आरएस चाहता है कि ये मिशन इतनी तेज गति से आगे बढ़े कि हम लोगों की जिंदगी में चेंजेस ला सकें, बदलाव ला सकें। क्योंकि एक कदम भी अगर हम केमिकल फ्री लाइफ की तरफ बढ़ा देते हैं तो हम एक नेक कार्य करते हैं और उस नेक कार्य के बदले केआरएस हमें देता है एक अच्छी आमदनी का जरिया, क्योंकि खाली पेट तो भजन भी नहीं होता, ऐसा कहा जाता है। तो हम जो काम करते हैं हमें इसका उचित मूल्य भी मिलता है। तो क्यों ना इस मिशन को हम दो तरीके से करें, लोगों की भलाई के साथ साथ अपनी भलाई भी करें। तो केमिकल फ्री लाइफ की बात अगर हम करते हैं तो हम जब सुबह उठते हैं और हमारे दिन की जो शुरुआत होती है वो केमिकल के द्वारा ही होती है। फर्ज कीजिए कि हमने टूथपेस्ट लिया, दांतों की सफाई करनी है, तो जैसे ही टूथपेस्ट हम लेते हैं, क्लोराइड, फ्लोराइड, ये तमाम जो केमिकल्स हैं जो हमारे पेस्ट में सम्मिलित हैं, ये हमारे मुंह के जरिए हमारे पेट में जाता है, जो हमें नुकसान पहुंचाता है। सिर्फ इतना ही नहीं, सुबह की अगर चाय पीते हैं तो हमें नुकसान पहुंचाता है। हम आ, जो भी किचन में पका रहे होते हैं उसमें जो मसाले इस्तेमाल होते हैं उसमें कहीं ना कहीं आज मिलावट की बात सामने आ रही है, जिसमें केमिकल मिले होते हैं। बात सब्जी की करें, बात फ्रूट की करें, तो कहीं ना कहीं केमिकल है। बट लेकिन केआरएस आपको यह कहता है कि आप केआरएस के जितने भी उत्पाद हैं, अगर आप इसे इस्तेमाल करते हैं तो ये केमिकल रहित है, केमिकल इसमें नहीं है और ये पूरी तरह से ऑर्गेनिक है। चाहे इसके हेल्थ केयर प्रोडक्ट हो, चाहे वो किचन केयर प्रोडक्ट हो, चाहे वो होम केयर प्रोडक्ट हो, ये तमाम जो है, ये तमाम चीजें केमिकल फ्री हैं। और इसके लिए जरूरी है कि हम अपने आप को केआरएस के साथ जोड़ दें ताकि इस मिशन को हम आगे लेके जा सकें। KRS Multipro health and wellness के साथ साथ आपको देता है एक अच्छी आमदनी का जरिया।
तो बात हम इम्यूनिटी की करें, इम्यून ड्रॉप की करें, तो इम्यून ड्रॉप जो है ये क्या है? इम्यूनिटी, सबसे पहले हम रोग प्रतिरोधक क्षमता जिसको हम इम्यूनिटी कहते हैं, इस पे हम ध्यान दें, इसको हम समझें। That the immunity is defined as the immune system way of protecting the body against an infectious disease. जहां कहीं भी इंफेक्शन वाली डिजीज से हमारा शरीर खुद लड़ना चाहता है या लड़ता है, उसे हम इम्यूनिटी कहते हैं। ये जो प्रोटेक्शन है, ये जो शरीर हमारे बचाव का काम करता है, इसे ही हम इम्यूनिटी कहते हैं। ये हमारी एबिलिटी, हमारे शरीर की क्षमता के ऊपर निर्भर करता है कि हमारे शरीर की क्षमता जितनी अधिक होगी, एबिलिटी जितनी अधिक होगी, हमारी इम्यूनिटी उतनी स्ट्रांग होगी। और ये जो इम्यूनिटी है, ये एक बहुत बड़ा कारण हो जाता है रोगग्रस्त होने का। यानी कि अगर हम बीमार पड़ रहे हैं तो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं हमारी इम्यूनिटी आड़े आती है, क्योंकि हमारा इम्यूनिटी हमारा शरीर का वो मैकेनिज्म, जिस मैकेनिज्म के तहत, जिस पद्धति के द्वारा हमारा शरीर रोगों से लड़ने का काम करता है, उसे हम इम्यूनिटी कहते हैं। यह इम्यूनिटी का जो सबसे मेजर पार्ट है वो है हमारे शरीर में जो खून है उसमें व्हाइट ब्लड सेल्स होते हैं, जिसे डब्ल्यूबीसी कहते हैं। और ये जो डब्ल्यूबीसी है, इसको, इसका बहुत बड़ा रोल होता है हमारे शरीर में रोग से लड़ने का। इसमें न्यूट्रोफिल है, और अगर हम दूसरी भाषा में कहें तो हमारे जो ब्लड सेल्स हैं, आप ये देख रहे हैं, मोनोसाइट है, लिम्फोसाइट है, न्यूट्रोफिल है, इस्नोफिल है, बेस्नोफिल है, मैक्रोफेग है, एर्थ्रोसाइट है, प्लेटलेट है, ये तमाम जो सेल्स हैं ये हमारे रक्त में पाए जाने वाले सेल्स हैं। तो इसमें सबका अलग-अलग काम है, सबका अलग-अलग फंक्शन है। इसमें जो प्लेटलेट है, जो आ, वो उसका अलग अलग काम है, मोनोसाइट का अलग काम है, सबके अलग अलग काम है। तो इसमें जो डब्ल्यूबीसी व्हाइट ब्लड सेल्स हैं, उसका काम है रोग से लड़ना, हमारी इम्यूनिटी को बरकरार रखना। अब हमारे शरीर में तीन तरह की इम्यूनिटी पाई जाती है। एक है इनेट, दूसरा है एडेप्टिव और तीसरा है पैसिव। ये तीन तरह के मुख्य रूप से इम्यूनिटी हमारे शरीर में पाई जाती है। अब एक एक करके हम लोग इसको जरा सा समझ लें तो बेहतर होगा। पहला इनेट इम्यूनिटी, ये पैदाइशी हम लेके पैदा होते हैं।
पैदाइशी रूप में हमारे शरीर में होता है और यह होता है हमारा स्किन, यानी कि हमारी जो त्वचा है। ये त्वचा सबसे पहले प्रोटेक्शन का काम करती है। जनरली हमारे स्किन के माध्यम से बहुत सारे ऐसे कीटाणु होते हैं, बैक्टीरियाज होते हैं या वायरस होते हैं या फंगल इन्फेक्शंस होते हैं जो हमारे स्किन के थ्रू जाते हैं। तो इनेट इम्यूनिटी में सबसे पहला जो हमारा प्रोटेक्शन का काम करता है वो है स्किन, यानी कि त्वचा। और ये त्वचा एक बैरियर है जो हमारे स्किन के माध्यम से उसको ब्लॉक कर देता है। जैसे ही कोई चीज, कोई बैक्टीरिया, कोई वायरस अगर हमारे स्किन पे लगता है तो हमारा स्किन एक्टिव हो जाता है और उसे प्रोटेक्ट करता है, उसे रोक लेता है। इसे इनेट इम्यूनिटी कहते हैं। दूसरा है एडेप्टिव इम्यूनिटी। जब एडेप्टिव इम्यूनिटी की बात हम करें तो यह हमारे जिंदगी के साथ चलता है। जब कभी भी कुछ वायरस अगर आ गया तो हमारा शरीर खुद एंटीजन पैदा करना शुरू कर देता है, खुद इम्यूनिटी को बढ़ाता है और उसमें ऐसे सेल्स तैयार कर लेता है जो सामने जो डिजीज आ रहा है उसे लड़ता है। जब हम नहीं लड़ पाते, यानी कि हमारा शरीर उसे प्रोटेक्ट नहीं कर पाता है, तो हम वैक्सीन लेते हैं और ये वैक्सीन ही हमें एंटीडोट बनाता है, हमारे शरीर में पैदा करता है, तब हम उस विशेष तरह की बीमारी से बच पाते हैं। पैसिव इम्यूनिटी, पैसिव इम्यूनिटी ये लिया जाता है बाहर से। सपोज कीजिए कि एक बच्चा है, अगर माँ के दूध का सेवन कर रहा है तो उसके शरीर में एक टेम्पररी इम्यूनिटी रेज करती चली जाती है, बढ़ती चली जाती है। और जब हमारा शरीर लड़ने के लायक नहीं होता है तो हम फिर से वैक्सीन, उस तरह का वैक्सीन लेते हैं जो पर्टिकुलर उस डिजीज के लिए होता है। तो यह पैसिव इम्यूनिटी है। और ये इम्यून सिस्टम जो है ये हमारा, ये हमारे वैक्सीन्स के जैसे जैसे वैक्सीन्स होते हैं वैसे वैसे डिजीज को प्रोटेक्ट करता है, या हम ये कह सकते हैं कि जो डिजीज होता है वैसी वैक्सीन हम लेते हैं। और यही कारण है कि आजकल हम अपने बच्चे को जन्म से ही जो उनका रिकमेंड किया जाता है डॉक्टरों के माध्यम से वैक्सीन्स, वो टाइम टू टाइम देना बहुत जरूरी होता है ताकि हमारे बच्चे की इम्यूनिटी बनी रहे, स्ट्रांग रहे। जैसे जॉन्डिस के लिए देते हैं, मिजल्स के लिए देते हैं, कुकुर खांसी के लिए देते हैं, लीवर प्रोटेक्शन के लिए देते हैं। कई तरह के इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए वैक्सीन्स हैं जो बाल्यावस्था में ही बच्चा जन्म लेता है वहीं से इसको मिलना शुरू हो जाता है। तो इस तरह का जो प्रोटेक्शन हमें मिलता है उसे पैसिव इम्यूनिटी कहते हैं। चले आगे बढ़ते हैं।
तो ये active immunity and passive immunity में आपने समझ लिया, जो नेचुरल तरीके से इंफेक्शन आता है उसको जब प्रोटेक्ट करता है ये एक्टिव इम्यूनिटी करता है, या फिर हम उसके लिए वैक्सीन लेते हैं। दूसरा पैसिव इम्यूनिटी है जो नेचुरल तरीके से माँ के दूध से मिलता है और दूसरा आर्टिफिशियली चढ़ाना पड़ता है या देना पड़ता है। तो ये तरीका है इम्यूनिटी से इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने का। अब हमारे शरीर में जो इम्यून सिस्टम है, यह इम्यून सिस्टम क्या है, आइए देखते हैं। इम्यून सिस्टम में हमारे गले के अंदर टॉन्सिल है। अक्सर हम ये कहते हैं ठंड लग गई, टॉन्सिल बढ़ गया। ये टॉन्सिल जो है ये हमारी इम्यूनिटी का एक हिस्सा है। एम्स है, यानी कि जो वोकल कॉर्ड है वहां से आप कह सकते हैं, थायराइड जो है वो है हमारी इम्यूनिटी का एक हिस्सा। शरीर में स्प्लीन है, वो हमारे इम्यूनिटी का एक हिस्सा है। तो हमारे जो गट है ये वो हमारी इम्यूनिटी का हिस्सा है। बोन मैरो है, अपेंडिक्स है, लंप नोड है। हमारे शरीर में जितने भी लंप होते हैं, गांठें होती हैं ना, जो ग्लैंड होते हैं, वो सारे के सारे हमारी इम्यूनिटी का एक हिस्सा है, हमारी इम्यून सिस्टम का एक हिस्सा। ये सारे मिलके हमारे शरीर को प्रोटेक्ट करता है, यानी कि रोगों से बचाने का काम करता है। आप देखें कि अगर टॉन्सिल की बात अगर करें या फिर अपेंडिक्स की बात करें, लिम्फ नोड्स की बात करें, ये अगर वीक होता है तो उससे जुड़ी हुई बीमारियां पैदा होनी शुरू हो जाती हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि वो अपनी सुरक्षा खुद नहीं कर पाता है। ऐसे में फिर बाहर से दवा लेने की जरूरत पड़ती है या वैक्सीन लेने की जरूरत पड़ती है। तो इम्यूनिटी जब लो होता है, जब हमारे शरीर में इम्यूनिटी कम होनी शुरू हो जाती है तो लक्षण देता है। जब वो रोग से लड़ने की क्षमता खोना शुरू कर देता है तो कुछ ना कुछ वो लक्षण देना शुरू करता है। अगर ये लक्षण अगर आपको नजर आता है तो आप ये समझ लीजिए कि आपकी इम्यूनिटी वीक हो रही है, आपकी इम्यूनिटी कमजोर हो रही है। यही कारण है कि हमारा शरीर उस वक्त वायरस से, बैक्टीरिया से, किसी फंगल से नहीं लड़ पाता है और ये धीरे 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 जब हम इसे अवॉइड करते हैं तो ये मेजर हेल्थ रिस्क में बदल जाता है। तो ये जरूरी है कि हम अपने शरीर की रक्षा के लिए हम अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करें। अब देखिए, जब हमारी इम्यूनिटी वीक होती है तो कौन-कौन से लक्षण आते हैं? लैक ऑफ स्लीप, नींद कम होनी शुरू हो जाती है। इम्यूनिटी कम हुआ तो हमारे नींद में डिस्टर्बेंस आना शुरू होता है। स्ट्रेस यानी कि तनावग्रस्त हम हो जाते हैं, पुअर डाइट, खाना खाया नहीं जाता या हम कम मात्रा में खाना शुरू कर देते हैं, जिसके वजह से शरीर पे दुष्परिणाम आना शुरू होता है। सेडेंट्री लाइफस्टाइल, हमारा लाइफस्टाइल बड़ा सुस्त हो जाता है, हम चाहते हैं काम ही ना करना पड़े, हमारे बॉडी को रेस्ट मिलता रहे। ये भी एक शरीर का एक लक्षण है जो ये बताता है कि आपकी शरीर की इम्यूनिटी कम होती चली जा रही है। अक्सर ऐसा देखा गया है कि लोग जब इम्यूनिटी कम होती है तो लोग अपनी इम्यूनिटी को आर्टिफिशियली बढ़ाने के लिए स्मोक करना शुरू कर देते हैं या फिर अल्कोहल लेना शुरू कर देते हैं, शराब पीना शुरू कर देते हैं और तत्कालिक जो एनर्जी मिलती है तो वो समझते हैं कि भाई मैं तो बलवान हो गया। ऐसे भी जो शराब पी लेता है तो उसकी ताकत चार गुनी हो जाती है तत्काल, जैसे ही नशा उतरता है फिर से वो अपनी दुनिया में लौट आता है, या कहें बद से बदतर होता चला जाता है। क्रॉनिक केसेस, क्रॉनिक पुरानी बीमारियाँ जो धीरे धीरे छोटा छोटा रूप ले रहता है, छोटे रूप में वो बड़ा होता चला जाता है, क्रॉनिक हो जाता है। एजिंग प्रोसेस बहुत फास्ट हो जाता है अगर आपकी इम्यूनिटी कम है तो। हाइजीन और का अगर आप ध्यान नहीं रखते हैं तो इम्यूनिटी और वीक हो जाती है, क्योंकि उसे बल मिलता है रोगों को बढ़ाने का। इन्वायरमेंटल फैक्टर बहुत मायने रखता है, आप किस इन्वायरमेंट में काम कर रहे हैं या किस इन्वायरमेंट में रह रहे हैं, वहाँ का भी बहुत ज्यादा है। आपने देखा होगा कि कोल फैक्ट्री जहाँ है या कोल की जो माइंसें हैं वहाँ पे रहने वाले लोगों की इम्यूनिटी बहुत वीक होती है। वहाँ के लोग ज्यादातर रेस्पिरेटरी सिस्टम से परेशान रहते हैं। आपने देखा होगा जहाँ का पानी अशुद्ध है, जहाँ की पानी में थोड़ा बहुत ज्यादा कैल्शियम है या फिर वहाँ बहुत ज्यादा आयरन है या बहुत ज्यादा पोटेशियम है, तो वहाँ अलग-अलग तरह की बीमारियाँ होती हैं और ये बड़ा कॉमन होता है वहाँ के परिवेश में। तो परिवेश बहुत मायने रखता है, इन्वायरमेंट बहुत मायने रखता है। विटामिन की डिफिशियंसी अगर शरीर में हो रही है तो आपकी इम्यूनिटी कमजोर हो जाती है, इसका भी ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है। ये भी एक आ, कह सकते हैं लक्षण है। और जब हमारा शरीर फिजिकल एक्सरसाइज करने से डिनाई करता है, यानी कि हमारा शरीर आपके कहने के मुताबिक नहीं चलता, तो ये सीधा सीधा आपकी इम्यूनिटी को दर्शाता है कि आपकी इम्यूनिटी कमजोर हो रही है। तो ये जरूरी है, इन सभी लक्षणों से अगर आप गुजर रहे हैं तो जरूरत है कि आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग किया जाए, स्ट्रेंथ दिया जाए, उसे बढ़ाया जाए।
जब तक हमारे शरीर की इम्यूनिटी खुद ब खुद नहीं बढ़ाती है, यानी हमारा डिफेंस मैकेनिज्म अगर स्ट्रांग नहीं होता है तो हम डिस्कम्फर्ट फील करते हैं और ऐसे समय में हमें कंफर्ट फील करने के लिए क्या लेना होता है? लेना होता है केआरएस का इम्यून ड्रॉप। इम्यून ड्रॉप आपकी इम्यूनिटी को बिल्कुल प्राकृतिक तौर पे बढ़ाता है। केआरएस का ये इम्यूनिटी के साथ साथ हम बात करेंगे अब आ, तुलसी की। तुलसी की बात अगर हम करें तो इसमें panch tulsi है। चलिए थोड़ा सा इसको और क्लियर कर दें। ये सारे लक्षण जो अभी तक हमने बताए ये इम्यूनिटी किससे रिलेटेड थे। अब इन सभी लक्षणों को अगर दूर करना है तो आपको लेना क्या है? आपको लेना है इम्यून ड्रॉप। इम्यून ड्रॉप जो है ये आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है, आ रोग से लड़ने की क्षमता को बढ़ाता है और ये जब रोग से लड़ने की क्षमता आपका शरीर बना लेता है तो आप रोगग्रस्त होने से बच जाते हैं। ऐसे में इम्यून ड्रॉप का दो से तीन बूंद आप हल्के गुनगुने पानी में सारे दिन में दो से तीन बार ले सकते हैं या आवश्यकता अनुसार आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो इम्यूनिटी के लिए जरूरी है कि आप इम्यून ड्रॉप का इस्तेमाल करें और इससे आपको प्रोटेक्शन मिलता है, इससे आपको सुरक्षा मिलती है रोग से लड़ने की। चलते हैं अगला जो प्रोडक्ट है हमारा वो है तुलसी, panch tulsi. अब panch tulsi में panch tulsi, कुरकुमिन, जिंजर, पेपरिन, मुलेठी, क्लोव और सफ्रॉन, ये चीजें हमारे इस तुलसी ड्रॉप में मिली हुई है। अब ये तुलसी ड्रॉप को चलिए एक बार थोड़ा सा देख लेते हैं। panch tulsi, ये जो panch tulsi है वो क्या है? panch tulsi में जनरली जो मिलाया जाता है वो होता है श्याम तुलसी, वन तुलसी, राम तुलसी, अर्जक तुलसी, कपूर तुलसी। ये पांच तरह की तुलसी। वैसे तुलसी के कई सारी वैरायटीज हैं, लेकिन उसमें से जो वैरायटी अपने काम की होती है उसे इसमें मिलाया गया है। और हेल्थ बेनिफिट की अगर बात करें सिर्फ तुलसी की, और एक एक जो इंग्रेडिएंट इसमें डाले गए हैं उन सबों को आप एक एक करके देखें तो आपको समझ में आएगा। ये हमारे लीवर फंक्शन को स्ट्रॉन्ग करता है तुलसी। दूसरा है ये हमारे स्ट्रेस को खत्म करता है। मान लीजिए कि आप बहुत ज्यादा मानसिक परेशानी से गुजर रहे हैं तो आप अगर तुलसी की दो तीन बूंदे अगर आप चाय के साथ ले लें, गुनगुने पानी के साथ ले लें, और पानी संभव नहीं है तो आप सीधा अपने जीभ पे भी ले सकते हैं, तो इससे आपको स्ट्रेस से तुरंत छुटकारा मिलेगा। ये एंटीबैक्टीरियल है, इसके लेने से हमारे शरीर में बैक्टीरिया से लड़ने की क्षमता बढ़ जाती है। हमने देखा कि हमारी इम्यूनिटी कम होती है तो बैक्टीरिया घर कर जाता है या वायरस घर कर जाता है। उसी तरह से ये तुलसी है, तुलसी भी हमारे बैक्टीरियल इन्फेक्शन को दूर करने में सहायक होता है। लोअर ब्लड ग्लूकोज, हमारे शरीर में अगर ग्लूकोज की मात्रा बढ़ गई, यानी अगर हम डायबिटिक हैं तो आप तुलसी का प्रयोग निसंकोच भाव से कर सकते हैं। कोलेस्ट्रॉल लेवल का अगर बढ़ गया है, कोलेस्ट्रॉल आपके शरीर में बढ़ रहा है, तो ऐसे में अगर आप तुलसी का प्रयोग करते हैं तो आपको आशातीत लाभ मिलती है, बहुत ही फायदा होता है। इम्यूनिटी को बढ़ाने में तुलसी अपना बहुत ही अच्छा रोल अदा करता है। साथ ही साथ जो सीजनल प्रॉब्लम होते हैं, सीजनल सीजनल का मतलब ये है कि सर्दी, खांसी, बुखार, सर में दर्द, नाक का बहना, हल्की खांसी, गलगले, गले में सुरसुराहट, खरखराहट होती है, खांसियां होनी शुरू हो जाती है, कफ नहीं आता है, ये जो सीजनल जो चीजें होती है इसमें तुलसी राम बाण काम करता है, बहुत ही अच्छा असर दिखाता है। इसका दूसरा जो इंग्रेडिएंट है वो है कुरकुमिन, यानी कि हल्दी। हल्दी के बेनिफिट को अगर देखें तो ये एंटीऑक्सीडेंट है, हमारे शरीर में एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है, ऑक्सीडेशन होने नहीं देता, एजिंग प्रोसेस को रोकता है, एंटी इंफ्लामेटरी है, यानी कि यह हमारे शरीर में सूजन को कम करता है। कहीं भी अगर सूजन आ गई तो ये उसको भी कम करता है। एंटीऑक्सीडेंट के साथ साथ आप इन एंटी इंफ्लामेटरी तो है ही, एंटीऑक्सीडेंट का भी काम करता है, साथ ही साथ ये है एंटी एलर्जिक। हमारे शरीर में किसी चीज को लेने से अगर एलर्जी हो रही है, यानी हमारा शरीर उसको प्रोटेक्ट नहीं कर पा रहा है, जैसे कि आपने देखा होगा बहुत से ऐसे लोग हैं कि जो बैगन खाते हैं उनके शरीर में एलर्जी हो जाती है, या कोई ऐसी चीज जो उनके शरीर के माफिक नहीं है, हम उनके शरीर को सूट नहीं करता है, अगर वो खा लिया, उस इन्वायरमेंट में आ गया तो उनको एलर्जी होनी शुरू हो जाती है, शरीर में खुजलाहट होनी शुरू हो जाती है, चकत्ते बनने शुरू हो जाते हैं, स्नीजिंग शुरू हो जाता है, सर में दर्द शुरू हो जाता है। ये एंटी एलर्जेटिक जो गुण है हल्दी में, ये उसे दूर करने में पूरी तरह से सक्षम है। ये न्यूरो प्रोटेक्टिव इफेक्ट है इसमें, हमारे न्यूरॉन को काफी एक्टिव रखता है ये बिल्कुल साधारण सी चीज हल्दी। ये एंटी कैंसर और एंटी प्रोटेक्टिव भी है। चलते हैं हमारे अगले जो इसमें इंग्रेडिएंट डाला गया, that is the ginger, यानी कि अदरक।
अदरक का जिक्र आपने देखा कई सारे प्रोडक्ट में होता है। आप, आप ये समझ सकते हैं कि अदरक मामूली सी किचन की शोभा बढ़ाने की चीज नहीं, रोगों से लड़ने के लिए एक बहुत ही अच्छी औषधि है, एक बहुत ही अच्छा, अच्छी दवा है आप कह सकते हैं, जो साधारणतः हमारे किचन में मिलता है। मैंने इसके पहले भी अदरक के बारे में बताया था, इसमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स हैं, इसमें विटामिन्स हैं और इसमें मिनरल्स भी हैं। तो इनकी उपस्थिति में ये और भी स्ट्रांग हो जाता है। यानी कि साधारण सा जो अदरक है, ये इसमें न्यूट्रिएंट्स की वैल्यू अगर आप देखें तो फाइबर 50% है, कार्बोहाइड्रेट 24%, प्रोटीन 18% है, कैलोरी 17% है, विटामिन ई है, विटामिन बी सिक्स है, नाइसिन है 26%, विटामिन सी है, मैग्नीज है, आयरन है, सेलेनियम है, मैग्नीशियम है, बहुत सारे मिनरल्स और भी भरे पड़े हैं साहब। इसे आप बहुत ही अंडरएस्टिमेट ना करें, क्योंकि जिंजर में के जो फायदे हैं ये आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को ठीक रखता है, ये डिक्रीज करता है क्रॉनिक पेन। कहीं अगर दर्द अगर है, आपके जोड़ों में दर्द है, आपके कलाई में दर्द है, आपके घुटनों में दर्द है, मसल्स पेन अगर हो रहा है, तो आप जिंजर का प्रयोग कर सकते हैं। यानी कि अगर तुलसी में अगर जिंजर है तो यानी तुलसी आप लेते हैं तो आपको जोड़ों में दर्द में भी आराम देता है। यह आपके हार्ट हेल्थ को ठीक रखता है, इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने में भी यह सहायक है। तो हमारी इम्यूनिटी को तुलसी और इम्यून ड्रॉप, तो इम्यून ड्रॉप और तुलसी दोनों अगर मिल जाता है, अगर आप दोनों का इस्तेमाल करते हैं तो आपके शरीर में दोहरा एक सुरक्षा चक्र बन जाता है, जिससे कि आपके शरीर में रोग प्रवेश नहीं कर सकता, बैक्टीरिया नहीं आ सकता, मिनरल आपके वायरस नहीं आ सकते, फंगल इन्फेक्शंस नहीं हो सकता। महिलाओं के लिए मेंस्ट्रुएशन क्रैम्प्स जो होते हैं उस समय भी ये तुलसी बहुत काम करता है, क्योंकि तुलसी में है क्या? जिंजर। जी हाँ, जिंजर, और एंटी इंफ्लामेटरी भी है। हेल्थ बेनिफिट ऑफ जिंजर की बात अगर हम करें तो बहुत सारे इसकी जो खासियत है ये है ही, इसमें रेस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेटेड। मैंने कहा बदलते मौसम में अगर अदरक की चाय आप लेना पसंद करते हैं, इसका मतलब है कि आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है, साथ ही साथ आपके रेस्पिरेटरी, आपके श्वसन तंत्र को आराम देता है और आपको ठीक रखने में मदद करता है। साधारण सी खांसी होती है, हम अदरक की चाय पीते हैं और ये अदरक की चाय देता है सुकून, फायदा। चलते हैं पिपरिन। अगला इसमें जो इंग्रेडिएंट है वो है पिपरिन। पिपरिन।
के जो फायदे हैं ये भी हमारे किचन में मिलने वाला एक बहुत ही आसानी से मिल जाता है। पेपरिन हर किचन में ये दिखता है, मिलता है। ये हमारे न्यूट्रिशन जो हम खाते हैं, जो भी हम खाते हैं, जो उसके न्यूट्रिशंस होते हैं उसको एब्जॉर्ब करने में ये मदद करता है। ये एंटी इंफ्लामेटरी है, ये भी एंटी इंफ्लामेटरी है, एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है, वेट मैनेजमेंट में ये अपना रोल अच्छा करता है और ये बेनिफिट देता है कंजक्शन, चेस्ट अगर कंजेक्ट कर गया है, कफ बहुत ज्यादा अगर हो गया है, खांसी अगर हो रही है, तो कहते हैं ना कि अदरक में अगर थोड़ी सी गोल मिर्च मिला दी जाए तो इसकी एफिकेसी और बढ़ जाती है, ये और भी बेहतर काम करता है, खांसी को दूर करता है, रेस्पिरेटरी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है, ये डाइजेस्टिव सिस्टम को ठीक करता है, वेट मैनेजमेंट में काम करता है और ये माइक्रोबियल प्रोटेक्शन में है। अगर कहीं अगर आपको चोट लग गई है, वहां माइक्रोब्स घुसने के चांसेस अगर हैं तो आप गोल मिर्च को लगा दें। यदि मधुमक्खी काट ले तो आप गोल मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं, तो उससे भी जलन वगैरह खत्म हो जाती है। चलते हैं आगे, मुलेठी। मुलेठी का नाम आप सबों ने सुना ही होगा। मुलेठी के बेनिफिट जो है वो है ये गैस्ट्राइटिस यानी कि पेट से संबंधित जो बीमारियां होती है ये वहां फायदा करता है, लीवर को स्ट्रॉन्ग करता है, डाइजेशन को ठीक रखता है, इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है। बात फिर से घूम के आई हमारी इम्यूनिटी की, यानी कि रोग से लड़ने की क्षमता मुलेठी में भी है। मुलेठी भी हमारे रोग से लड़ने की क्षमता को बढ़ाता है, यानी हमारे शरीर को प्रोटेक्ट करता है, रोग से लड़ने में मददगार साबित होता है। ये कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करने में सहायक है। रेस्पिरेटरी ट्रबल्स जितने भी होते हैं उसमें मुलेठी बहुत ही फायदा पहुंचाता है। आपको याद होगा कि पिछले सेशन में मैंने कफ सिरप लिया था एंड रेस्पो केयर लिया था, उसमें भी मुलेठी का जिक्र जरूर आया था। अगर आपको याद होगा तो मैंने उसमें बहुत खुल के बात की थी रेस्पिरेटरी सिस्टम में मुलेठी कैसे लाभ पहुंचाता है आपको। ये हार्मोन को भी रेगुलेट करता है, यानी हार्मोनल अगर कुछ डिसबैलेंस अगर आपके शरीर में हो रहा है तो ये भी रेगुलेट करता है, उसे बैलेंस करता है, वो बैलेंस करने में भी ये अपना मदद देता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर तुलसी का प्रयोग आप अपने हार्मोनल डिसबैलेंस में भी अगर करते हैं तो ये फायदा पहुंचाता है। क्लोव यानी कि लौंग, लौंग एक मसाला लेकिन फायदे अनेक। ये एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी है, इसमें भी एंटीऑक्सीडेंट है, एंटी इंफ्लामेटरी है and suitable for the liver and diabetes को भी कंट्रोल करता है।
अक्सर दादी नानी के नुस्खे में आपने सुना होगा कि थोड़ा सा अगर खांसी किसी को हुआ तो हम झट से ये सुझाव देते हैं कि एक लौंग मुंह में रख लो, आपकी खांसी कंट्रोल हो जाएगी, है ना। अब आप सोच सकते हैं कि लौंग का प्रभाव कितना है, आपकी चलती हुई खांसी को रोक सकता है। आपके दांत के दर्द में लौंग का तेल प्रयोग करते हैं, यानी कि लौंग फायदेमंद है कई दृष्टिकोण से, और इसी लौंग का प्रयोग किया गया है तुलसी ड्रॉप में, यानी कि तुलसी का सेवन आपको इन तमाम चीजों से बचाता है। अब इसमें है सेफ्रॉन, सेफ्रॉन यानी कि केसर, यह हमारे ग्रोथ में सहायक है, हमारे ग्रोथ को ठीक रखता है, प्रोटेक्शन करता है, हमारी मेमोरी को, ब्लड फ्लो को ठीक रखता है, एनर्जी लेवल को बढ़ाता है, डाइजेशन को ठीक करता है, हमारी स्किन को ग्लो करता है। यानी कि तुलसी का प्रयोग अगर आप करते हैं तो आपके स्किन के ग्लो को भी बनाए रखने में ये कारगर है, हमारी मेमोरी को, मेमोरी को प्रोटेक्ट करता है। आपने देखा होगा कि कम उम्र में आजकल, पहले तो बुजुर्गों के साथ होता था, लेकिन अब कम उम्र में भी लड़कों लड़कियों के साथ होने लगा, महिलाओं के साथ होने लगा, पुरुषों के साथ होने लगा है मेमोरी का लॉस होना, याददाश्त का कम होना। यानी कि हमारी, हमने फोन का इस्तेमाल जितना ज्यादा किया, हमारी मेमोरी उतनी डिस्टर्ब होती चली गई, हम स्ट्रेस लेवल पे ज्यादा से ज्यादा जाने लग गए। यानी कि अगर हम इन तमाम चीजों से अगर ग्रसित हो रहे हैं तो बेहिचक आप तुलसी और इम्यूनिट्रॉप का इस्तेमाल शुरू करें तो आपका स्ट्रेस भी कम होगा, साउंड स्लीप भी होगा, रेस्पिरेटरी सिस्टम से आप निजात पाएंगे, लड़ने की शक्ति होगी, एजिंग प्रोसेस में भी आपको फायदा पहुंचेगा, क्योंकि एजिंग जब स्लो हो जाएगी आप तरोताजा जमा दिखेंगे, लंबे समय तक आप स्वस्थ रहेंगे, डाइजेशन आपका प्रॉपर रहेगा, ग्रोथ आपकी रहेगी, एनर्जी लेवल बढ़ी रहेगी। सबसे बड़ी बात है आपकी एनर्जी लेवल बिल्कुल बनी रहेगी, क्योंकि एनर्जी अगर है तो काम करने की क्षमता बढ़ी रहती है। तो इम्यून ड्रॉप और इम्यून ड्रॉप के साथ तुलसी, ये दोनों ऐसी चीजें हैं जो हमें बिल्कुल प्रोटेक्ट करती हैं लो रोग से लड़ने के लिए, हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करती है। मैं हमेशा एक बार आप लोगों को जरूर याद दिला देना चाहता हूं कि इसमें थोड़ी सी सुरक्षा का ध्यान रखें। अपने एसोसिएट्स को मैं बता देना चाहता हूं, इसमें प्रेग्नेंट लेडी हो या लैक्टिंग वोमन है जो बच्चों को दूध पिला रही होती हैं, जो बच्चे छोटे हैं तीन साल से, ऐसे को बिना डॉक्टर कंसल्ट के आप कोई भी प्रोडक्ट ना दें या सुझाव के बाद ही देना शुरू करें। इसके लेने का भी तरीका है, एक से दो बूंद आप चाय के साथ ले सकते हैं या हल्के गुनगुने पानी के साथ ले सकते हैं। केआरएस हमेशा तत्पर है आपको स्वस्थ रखने के लिए। केआरएस हमेशा से कोशिश किया है आपको अच्छी हेल्थ के साथ अच्छी वेल्थ दे। जरूरत है हमें और आपको मिलके आगे बढ़ने की। आप देख रहे हैं कि केआरएस के छह वर्ष पूरे हो गए। केआरएस एक जगह नहीं, अब आपके शहर में, आपके नजदीकी शहर में अपना वर्षगांठ मना रहा है। छह वर्ष पूरे हो गए। कल 26 तारीख यानी अगरतला में बहुत ही बड़ा आयोजन होने जा रहा है। बीते कल आपने देखा प्रतापगढ़ यूपी में बहुत ही शानदार कार्यक्रम हुआ। आप उस भीड़ को देख के समझ सकते हैं कि हमारे कितने एसोसिएट्स अपनी जिंदगी को बदल रहे हैं, कितने एसोसिएट्स दूसरों की जिंदगी को बदलने के लिए तत्पर हैं, क्योंकि मिशन है हमारे साथ और वो मिशन है a step towards chemical free life. तो KRS Multipro तत्पर है आपको लेके चलने के लिए साथ, क्योंकि जब तक रहेगा आपका साथ तो आप आगे बढ़ते चले जाएंगे और इस तरह से हम और आप बहुत ही अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे। आ, आज के लिए इतना ही। और मैं देख रहा हूं पुष्पा जी ने हैंड रेज किया हुआ है। पुष्पा जी, आ, एक मिनट मैं आपको अनम्यूट कर दूं। हाँ, आप बात कर सकती हैं पुष्पा जी।
जी राधे राधे सर जी।
राधे राधे।
अ, सर किसी को क्रैम्प्स आते हो उसमें पैरों में या पिंडलियों में तो उसके लिए भी इम्यूनिटी ड्रॉप क्या कारगर है?
इम्यून ड्रॉप बिल्कुल काम करेगा। क्रैम्प्स अगर आ रहे हैं तो इसका मतलब है उसके शरीर में कहीं ना कहीं विटामिन मिनरल्स की कमी हो रही है। तो आप इम्यून सिस्टम के हम हमारी इम्यूनिटी ड्रॉप के साथ में आप रेड एलोवेरा दे सकते हैं या फिर मोरिंगा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
Okay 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 sir, thank you sir, thank you.
Thank you, thank you very much. और अगर किन्हीं का अगर कोई सवाल है तो आप कर सकते हैं। आज समय है इसलिए मैं आपके सवाल ले रहा हूं। और कोई? चलिए, बहुत अच्छी बात है। तो आपके अच्छा, रविशंकर रवि जी कुछ पूछना चाह रहे हैं। रविशंकर जी अलाउड टू टॉक, चलिए बात कर सकते हैं, अनम्यूट कीजिए।
हो गया sir.
Ravi ji, Radhe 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 Radhe,
Radhe Radhe sir. Radhe Radhe sir. जी। मैं सर ये पूछ रहा पूछ रहा था कि तीन साल से ऊपर के बच्चे हों उनको इम्यून ड्रॉप और तुलसी ड्रॉप तो दे सकते हैं ना?
कहिए। दे सकते हैं, तीन साल से ऊपर वाले को दे सकते हैं। तीन साल से नीचे वाले को इसलिए नहीं दिया जाता है क्योंकि प्राकृतिक तौर पे उनकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करना जरूरी है, है ना।
जी।
तो उसके लिए ग्रीन वेजिटेबल्स आप दें, माँ का दूध सर्वोपरि होता है।
बिल्कुल बिल्कुल। जी जी।
मैंने अभी आपको दिखाया कि इम्यूनिटी के लिए माँ का जो दूध है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है।
जी। जी जी बिल्कुल।
ठीक है, और कोई?
जी sir thank thank you sir.
Thank you, thank you, thank you, thank you. और कोई सवाल अगर करना चाहे तो कर सकते हैं। चलिए, बहुत अच्छी बात है। अच्छा, किन्होंने किया है? मोहम्मद कलीम जी। चलिए बात कर सकते हैं आप, अनम्यूट कीजिए।
जी सर नमस्कार।
नमस्कार, नमस्कार कलीम जी, क्या हाल है?
बढ़िया है सर जी।
बताइए।
एक सर जी एक हमारे साथी हैं जैसे खाना खाते हैं तो उनको गड़ता है बहुत परेशान रहते हैं दवा बहुत करा रहे हैं लेकिन उनको आराम नहीं मिल रहा है।
हाँ,
उनको मांस की समस्या है कि क्या समस्या है?
तो उनको आप एक काम करें, सबसे पहले तो आ, उनको एक अल्ट्रासाउंड कराने का सुझाव दे दें, ताकि अल्ट्रासाउंड से ये पता चल सके कि अंदर कहीं कुछ आ, बड़ी बीमारी तो नहीं हो रही है।
जी सर।
तब तक के लिए आप एलो आंवला दें और साथ में आप तुलसी दे सकते हैं या फिर वेदरस दे सकते हैं।
जी जी। जी सर जी सर।
और कोई नहीं? चलिए ठीक है, तो आज के लिए सेशन हम यहीं समाप्त करते हैं। मिलते हैं अगले सेशन में फिर किसी अच्छे प्रोडक्ट के साथ। प्रोडक्ट सारे अच्छे हैं, जरूरत आपको समझने की है कि आप इसे कितना बेहतर समझ रहे हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले जूम सेशन में नए प्रोडक्ट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, शुभ रात्रि।